नमस्कार दोस्तों, Bharat ek soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, जयंत चौधरी को लेकर बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। जब से जयंत चौधरी ने akhilesh yadav का साथ छोड़ा है और भारतीय जनता पार्टी के खेमे में जाकर खड़े हो गए हैं, तब से उनकी मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। एक के बाद एक जयंत चौधरी को झटके लग रहे हैं। जयंत चौधरी के खुद की पार्टी के नेता उनको छोड़कर जाने लगे हैं। कौन-कौन नेता गए हैं वो भी हम आपको बताएंगे, लेकिन इन सब के पीछे की वजह दोस्तों बताया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी से हाथ मिलाना जयंत चौधरी को भारी पड़ गया। और ज्यादातर ये नाराजगी निकल कर आ रही है कि भारतीय जनता पार्टी से जयंत चौधरी ने हाथ क्यों मिलाया और इस वजह से उन्हीं के पार्टी के नेता नाराज हो गए हैं। डेट वाइज हम आपको बताएंगे कि आखिर वो कौन-कौन से बड़े नेता हैं, बड़े चेहरे हैं जिन्होंने पार्टी छोड़ी है। और सबसे खास बात यह है दोस्तों कि जयंत चौधरी के खासम खास लोगों ने पार्टी से किनारा कर लिया है। दोस्तों, एक तरफ पश्चिमी uttar pradesh में जयंत चौधरी कुछ खास कमाल कर नहीं पाए, भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वोट ट्रांसफर नहीं करा पाए। दूसरी तरफ उनकी पार्टी के लोग उनको छोड़कर जा रहे हैं और ये भी खबर निकल कर आ रही थी कि जो मंत्री पद उनको दिया गया है उससे भी, आ, यहां पर अंदर खाने से खबर है कि संतोष नहीं है। तो चारों तरफ से अगर हम कहा जाए कि, आ, ये मुश्किलों भरा दौर है जयंत चौधरी के लिए तो गलत नहीं होगा। पिछले दो महीने की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो दो महीने में चार ऐसे बड़े नेता हैं, आरएलडी के चार ऐसे बड़े नेता हैं जिन्होंने जयंत चौधरी का साथ छोड़ दिया है। दोस्तों, खबर ये निकलकर सामने आ रही है कि जब से जयंत चौधरी भारतीय जनता पार्टी के खेमे में गए हैं तभी से लोग नाराज थे और अब उनकी नाराजगी खुलकर सामने आने लगी है, इस्तीफे पर इस्तीफा हो रहे हैं। तो चलिए जल्दी से दोस्तों हम आपको बताते हैं कि आखिर वो नाम कौन-कौन से हैं। पहला नाम राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शाहिद सिद्दीकी। जी हां, जो पहला विकेट गिरा है वो शाहिद सिद्दीकी का गिरा है। शाहिद सिद्दीकी वो नाम है दोस्तों जो अजीत सिंह के खासम खास लोगों में से एक थे। मार्च के महीने में पीएम मोदी ने मेरठ में एनडीए की सबसे पहले सबसे बड़ी रैली की और उसके बाद अगले ही दिन शाहिद सिद्दीकी ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया। ये पहला मौका था जब बीजेपी से गठबंधन के बाद जयंत चौधरी का कोई बड़ा नेता उनको छोड़कर गया था। जयंत चौधरी के लिए ये किसी बड़े झटके से कम नहीं था दोस्तों। जब रैली हुई उसके तुरंत बाद, आ, जयंत चौधरी के खासम खास शाहिद सिद्दीकी ने इस्तीफा दे दिया। शाहिद सिद्दीकी ने जयंत चौधरी को जो इस्तीफा भेजा दोस्तों, उसमें बहुत सारी बातें लिखी गई थी। उसमें क्या लिखा गया था वो शब्द हम आपको बताएंगे, वो लाइनें हम आपको बताएंगे। जयंत चौधरी, अ, की पार्टी से इस्तीफा देने के बाद शाहिद सिद्दीकी लिखते हैं कि मैं जयंत चौधरी जी और आरएलडी में अपने साथियों का आभारी हूं। आज जब भारत का संविधान और लोकतांत्रिक ढांचा खतरे में है तो खामोश रहना पाप है। मैं जयंत जी का आभारी हूं, पर भारी मन से आरएलडी से दूरी बनाने के लिए मजबूर हूं। भारत की एकता, अखंडता, विकास और भाईचारा सर्वप्रिय है। इसे बचाना हर नागरिक की जिम्मेदारी और धर्म है। यह बात लिखी गई शाहिद सिद्दीकी की तरफ से। अब आ जाइए दोस्तों दूसरे नाम पर। दूसरा नाम है प्रदेश प्रवक्ता रोहित जाखड़ का। जी हां, रोहित जाखड़, जयंत चौधरी शाहिद सिद्दीकी के सदमे से उभर पाते, उसके बाद रोहित जाखड़ के रूप में उनको एक और बड़ा झटका लगा। चुनाव के बीचों बीच चुनाव के बीचों बीच रोहित जाखड़ ने आरएलडी से इस्तीफा दे दिया। युवा विंग के प्रदेश प्रवक्ता थे रोहित जाखड़ और करीब 30 साल लंबा वक्त गुजारा उन्होंने, करीब 30 साल से आरएलडी में वो थे और 3 मई को उन्होंने पार्टी छोड़ दी। रोहित कैसरगंज सीट से भाजपा सांसद रहे ब्रजभूषण शरण सिंह के बेटे करण भूषण सिंह को टिकट मिलने से नाराज बताए जा रहे थे। क्या लिखा उन्होंने सोशल मीडिया पर वो भी सुनिए। बाप के सामने बेटे की तरक्की कौन सी कार्रवाई है? मैंने महिला पहलवानों के साथ हुए शोषण की आवाज हमेशा उठाई है। अब चूंकि भाजपा और रालोद का गठबंधन है, ऐसे में पार्टी में रहकर इसके खिलाफ आवाज उठाने में असहज हूं, यानी कि वो अपनी आवाज उठा नहीं पा रहे थे, इसलिए त्यागपत्र दिया है। तो ये बात उनकी तरफ से लिखी गई। चलिए दोस्तों, तीसरे नाम पर जल्दी से आ जाते हैं। तीसरा नाम कौन सा है? प्रशांत कन्नौजिया का। प्रशांत कन्नौजिया कौन है और क्यों इस्तीफा दिया वो भी आप जान लीजिए। दोस्तों, रोहित जाखड़ की तरह ही प्रशांत कन्नौजिया ने भी बीचों बीच चुनाव में इस्तीफा दिया और 14 अप्रैल को पार्टी से उन्होंने इस्तीफा दिया। अपने अकाउंट एक्स पर उन्होंने क्या पोस्ट लिखा है, उन्होंने क्या कॉपी पोस्ट की है इस्तीफे की, वो भी आप सुनिए। उन्होंने लिखा, मैं प्रशांत कनौजिया राष्ट्रीय लोकदल के राष्ट्रीय कैंपेन इंचार्ज पद और प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देता हूं। प्रशांत कनौजिया ने इस्तीफे में पीएम मोदी को तानाशाह तक बताया था। क्या लिखा वो भी आप अब सुनिए। मुझे नरेंद्र मोदी में श्रद्धेय चौधरी चरण सिंह नहीं बल्कि एक क्रूर तानाशाह नजर आता है। 700 किसानों का 700 किसानों की शहादत के लिए जिम्मेदार, लखीमपुर खीरी में गाड़ी से कुचलने वाले और महिला पहलवानों को प्रताड़ित करने वालों का साथ दिया तो मानवता के साथ देश के साथ गद्दारी होगी। अन्नदाता ही धरती का भगवान है और भगवान के खिलाफ होना धर्म के खिलाफ है। ये बात उनकी तरफ से लिखी गई प्रशांत कनौजिया की तरफ से। आइए दोस्तों, चौथा नाम कौन सा है? चौथा नाम भी जल्दी से आपको बता देते हैं। चौथा और आखिरी नाम है राष्ट्रीय प्रवक्ता भूपेंद्र चौधरी का। एक के बाद एक झटके लगने के बाद जयंत चौधरी को चौथा झटका लगा। चौथा झटका था भूपेंद्र चौधरी का दोस्तों, जो राष्ट्रीय प्रवक्ता थे। भूपेंद्र चौधरी ने 19 जून को पार्टी से इस्तीफा दिया, यानी कि सबसे लेटेस्ट इस्तीफा, हाल ही में इस्तीफा दिया गया भूपेंद्र चौधरी का था। कई बड़े नेताओं को पार्टी में लाने में भूपेंद्र चौधरी ने अहम भूमिका निभाई थी और जयंत चौधरी के खासम खास थे, बहुत ही करीबी लोगों में गिने जाते थे भूपेंद्र चौधरी, जिन्होंने पार्टी से इस्तीफा दे दिया। अब भूपेंद्र चौधरी इसके पीछे कारण क्या बताते हैं, क्या लिखते हैं, वो भी हम आपको जल्दी से बता देते हैं। उन्होंने लिखा, मुस्लिमों के कारण आरएलडी में जाना, जान पड़ी थी। उन्होंने लिखा कि आरएलडी में जो जान पड़ी वो मुस्लिमों के कारण पड़ी थी, लेकिन बीजेपी से गठबंधन कर उन्हें धोखा दिया गया। ये बात उनकी तरफ से कही गई। तो पार्टी छोड़ने पर रालोद का कोई नेता अभी पदाधिकारी कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है। हालांकि जो भी लोग अब ये चर्चा कर रहे हैं कि अब अगला नंबर किसका होगा, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि अब बातचीत कर रहे हैं, राजनीतिक गलियारों में ये सब बातें शुरू होने हो गई हैं कि अब अगला नंबर किसका होगा, अगला इस्तीफा किसका होगा, या फिर जयंत चौधरी इसको रोक पाएंगे, rld से विकेट गिरने का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा, ऐसे तमाम सवाल हैं। लेकिन जब से samajwadi party से गठबंधन तोड़कर, akhilesh yadav से गठबंधन तोड़कर जयंत चौधरी भारतीय जनता पार्टी के खेमे में जाकर खड़े हुए हैं, तभी से विरोध के सुर उठना शुरू हो गए थे, अंदर खाने से खबरें आनी शुरू हो गई थी और अब इस्तीफे की झड़ी लगी हुई है। दोस्तों बहुत शुक्रिया।